Hello dear students, welcome back to my study mate Delhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करेंगे worksheet 23 की, जो कि class 6 के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 23 सितंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। तो वीडियो शुरू करने से पहले बच्चों बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो आइए बच्चों अब शुरू करते हैं। और आज का जो उप विषय है वो है देशांतर और समय। इसमें हम लोग देखेंगे कि देशांतर का समय से किस प्रकार से संबंध है। तो आइए अब शुरू करते हैं। स्क्रीन पे आपको पूरी पृथ्वी दिखाई दे रही है, ठीक है। और पहले इसके नीचे जो दिया है वो देख लेते हैं। दिए गए मानचित्र को देखिए तथा प्रमुख याम्योत्तर को पहचानिए। तो यहाँ आप देखिए जो ये ग्रीनविच लिखा है, ग्रीनविच, ये वाली रेखा जो डॉट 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 करके है, तो इसी रेखा को मतलब बोलते हैं जीरो डिग्री देशांतर, ठीक है, जीरो डिग्री देशांतर रेखा, और इसी को बोलते हैं ग्रीनिच। असल में बच्चों इंग्लैंड या ब्रिटेन कहें या यूके कहें तो उसमें एक स्थान है ग्रीनविच, तो उसी स्थान के नाम पर इस रेखा का नाम रखा गया है। चूँकि यह जो रेखा है वो उसी स्थान से होकर गुजरती है और इसी स्थान के नाम पर इस रेखा का नाम भी रखा गया है ग्रीनिच रेखा, ठीक है। और इसी का मेन जो नाम है, पूरा नाम है ग्रीनविच मीन टाइम, और जिसको हिंदी में बोलते हैं प्रधान मध्याह्न रेखा, ठीक है, प्रधान मध्याह्न रेखा, जो पूरे पृथ्वी का अगर समय का निर्धारक अगर कहें तो वो इस वो पूरे निर्धारक का ये मुखिया है, ठीक है, इसीलिए इसको नाम दिया प्रधान मध्याह्न रेखा। और इसी के आधार पर पूरे पृथ्वी का समय का निर्धारण होता है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए इंग्लैंड में दोपहर के मान लीजिए बारह बज रहे हों और उस समय पूछा जाएगा अगर बारह बज रहे हों तो भारत का समय बताइए, तो वहाँ से यहाँ का जो टाइम है वो साढ़े पाँच घंटे पूर्व का है, तो हम उसमें साढ़े पाँच घंटे क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। तो उसी तरीके से हम इसको आगे समझेंगे। आगे है, दोपहर में ग्रीनविच पर स्थित पूर्व याम्योत्तर पर सूर्य जिस समय सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा, क्या दे रहा है, दोपहर में ग्रीनिच पर स्थित प्रमुख याम्योत्तर पर सूर्य जिस समय सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा उस समय याम्योत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर की होती है।
चूँकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, जो हमारी पृथ्वी है वो पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनिच के पूर्व में हैं उनका समय ग्रीनिच समय से आगे होगा तथा जो पश्चिम में है उनका समय पीछे होगा। चूँकि जो ग्रीनविच है बच्चों, यहाँ पे देखिए ये जो रेखा है ग्रीनविच, ये बिल्कुल मध्य में है और इस रेखा के आधार पर जो पूरी पृथ्वी है वो दो भागों में बट रही है, पूरब और पश्चिम। और आपका देश जो भारत है वो यहाँ पे है, ठीक। तो अगर इससे देखें तो भारत किधर है? भारत जो है पूर्व में है, ठीक। और जब समय का गणना करते हैं तो जब ये पूर्व हो गया तो इधर जो है पश्चिम हो गया, ठीक है। तो अगर हम पूर्व की ओर बढ़ते हैं तो वहाँ का जो टाइम है वो प्लस होता रहता है, ठीक। और अगर पश्चिम का अगर हमें निकालना है तो वो माइनस होगा, ठीक। अब जैसे अगर इंग्लैंड के समय से भारत का समय की गणना की जाएगी, अगर इंग्लैंड यानी कि ग्रीनविच पर टाइम दिया होगा तो जो अंतर आएगा उतना भारत के मतलब उतना उसमें जोड़ देंगे और उससे क्या होगा कि भारत का टाइम पता चल जाएगा, ठीक है। हम ईस्ट में कहीं का भी अगर पता करेंगे तो ऐसे ही करेंगे। अगर मान लीजिए, और सबसे पहली बात बच्चों क्या है कि एक डिग्री देशांतर बराबर होते हैं चार मिनट, ठीक है। एक डिग्री देशांतर बराबर होते हैं चार मिनट। और जो भारत का मध्याह्न रेखा है, ठीक, वो है साढ़े बयासी डिग्री। कितना है? साढ़े बयासी डिग्री। तो अगर एक डिग्री बराबर चार मिनट होते हैं तो अगर हम पंद्रह डिग्री का निकालना चाहें तो पंद्रह गुणे चार करेंगे। क्या करेंगे? पंद्रह गुणे चार, तो ऐसे में कितना आ जाएंगे? साठ मिनट। तो पंद्रह डिग्री बराबर आपको पता चल गया साठ। इसी तरीके से अगर हम और साठ, साठ मिनट बराबर होते हैं एक घंटे। अगर आपसे ये पूछा जाए कि एक घंटे में कितने डिग्री, तो पंद्रह डिग्री, ठीक। और उसी तरीके से अगर हम भारत का निकालना चाहें, जैसे साढ़े बयासी है, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री, इसी में चार से गुणा करेंगे तो आ जाएंगे तीन सौ तीस मिनट। और तीन सौ तीस मिनट का मतलब हो गया साढ़े पाँच घंटे, ठीक, पाँच घंटे तीस मिनट। तो हम क्या करेंगे, अगर ग्रीनविच पे बारह बजे बजे हैं दोपहर के, तो हम उसमें साढ़े पाँच घंटे ऐड करेंगे, तो ऐसे में कितना बच जाएगा भारत का, हो जाएगा साढ़े पाँच पी एम। तो भारत का टाइम ऐसे में निकल जाएगा।
और देखिए आगे है, समय के अंतर की दर गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है। पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 अंश घूम जाती है। 24 घंटे में पृथ्वी अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा कर लेती है, यानी कि 360 डिग्री घूम जाती है। इसका अर्थ यह है कि एक घंटे में 15 डिग्री कैसे निकाला गया है? देखिए बच्चों, अगर हम 360 में 24 से भाग देंगे, ठीक, तो कितने आएंगे? 15। तो ये हो गया एक घंटे में 15 डिग्री, ठीक, 15 डिग्री बराबर एक घंटे यानी कि 60 मिनट। और इसी तरीके से 4 मिनट में अगर हम निकालेंगे तो एक डिग्री आएगा, ठीक है। तो एक डिग्री बराबर कितने होंगे? एक डिग्री बराबर 4 मिनट। कैसे निकाले? जानते हैं 15 डिग्री बराबर 60 मिनट होते हैं, तो इसमें 15 से अगर हम भाग देंगे, 15 चौके 60, तो एक डिग्री बराबर हो गए 4 मिनट। देखिए इस प्रकार जब हम ग्रीनविच में दोपहर के 12 बजते हैं तब ग्रीनविच से 15 डिग्री पूर्व में समय होगा पंद्रह गुणे चार बराबर साठ मिनट, अर्थात ग्रीनविच समय से एक घंटा आगे। बात हो रही है यहाँ के, अगर चूँकि आपको बताया गया है कि 15 डिग्री बराबर 60 मिनट और 60 मिनट बराबर एक घंटे, तो अगर यहाँ पे 12 बज रहे हैं ग्रीनविच पे, और यहाँ पे अगर हम 10 डिग्री पे बात करें, मान लीजिए यहाँ पे है 10 डिग्री, तो इसके बीच का अगर हमें समय निकालना हो तो कितना आएगा? क्योंकि पन-, अगर 10 डिग्री का निकालना हो तो 10 अंश बराबर हो जाएगा 10 गुणे चार बराबर 40, ठीक है, तो 40 मिनट, तो यहाँ पे 40 मिनट आएगा। अगर 15 का निकालते हैं तो 15 गुणे चार करेंगे, 15 गुणे चार तो कितने हो जाएंगे, पंद्रह चौका साठ मिनट इक्वल टू एक घंटे। तो अगर हम 15 डिग्री का निकालेंगे तो हो जाएगा एक पी एम। तो इस तरीके से हमें समझना है। और आगे है, अर्थात वहाँ दोपहर का एक बजेगा, लेकिन ग्रीनविच से 15 डिग्री अगर पश्चिम से निकालें तो एक घंटे क्या हो जाएगा, पीछे होगा। अब देखो आपको ये बताया गया कि अगर यहाँ पे 12 बज रहे हैं, ठीक, दोपहर के, और यहाँ 15 डिग्री पे ये हो गया कि यहाँ एक पी एम होगा, ठीक है, <clears throat> 15 degree बराबर एक घंटे यानी एक पी एम यहाँ हो गए। अगर इधर का पूछें 15 डिग्री पे क्या होगा, ठीक है, तो बच्चों यहाँ आपको बताया गया जब हम पश्चिम में जाएंगे तो वहाँ माइनस होगा, ठीक, तो यहाँ एक घंटे हम घटा देंगे 12 में, तो यहाँ ग्यारह ए एम हो जाएगा।
क्लियर है? हम पूरब साइड में जाएंगे तो जोड़ देंगे और पश्चिम साइड में अगर हमें गणना करना हो तो उतना ही हम माइनस कर देंगे। तो आपने पश्चिम में देखा, जब हम पूर्व मतलब जब हम लोग पूर्व में गए तो आपने देखा कि एक घंटा ऐड हो गया, तो बारह में एक जोड़ दिए तो वहाँ एक पीएम हो गया। और पूरब पश्चिम साइड में जब हम जा रहे हैं तो वहाँ माइनस करना होगा। तो यहाँ देखिए हमने पंद्रह डिग्री पश्चिम का निकाला तो एक घंटे आया, तो एक घंटा क्या किए बारह में हम लोग माइनस कर दिए तो यहाँ पे ग्यारह ए एम हो गया। अब देखिए बच्चों, इसी तरीके से दो प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। वे प्रश्न कौन कौन से हैं? जब ग्रीनविच पर दोपहर के बारह बजे हों तब 180 डिग्री पर समय की गणना कीजिए। और दूसरा प्रश्न है, जब भारत में शाम के साढ़े पाँच बजते हैं तब लंदन में दोपहर के बारह क्यों बजते हैं? तो आइए इन प्रश्नों को हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। पहला प्रश्न है, जब ग्रीनविच पर दोपहर के बारह बजे हों तब 180 पर समय की गणना कीजिए। तो देखिए बच्चों, अगर हम 180 डिग्री को निकालना है तो क्या करेंगे, 180 गुणे चार करेंगे, कितने हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे, 720 मिनट। ठीक, अब 720 मिनट को हमको घंटे में बदलना हो तो इसमें 60 से भाग देंगे। ठीक है, 12 घंटे आ जाएंगे। तो देखो हम क्या लिखेंगे, जब ग्रीनविच पर दोपहर के 12 बजे हों तब 180 पर रात के 12 बजे होंगे। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, रात के 12 बजे होंगे, ऐसे मतलब 12 घंटे का अंतर है। जब भारत में शाम के साढ़े पाँच बजते हैं, दूसरा क्वेश्चन है, तब लंदन में दोपहर के 12 क्यों बजते हैं? तो बच्चों देखिए, क्योंकि भारत पूर्व में साढ़े बयासी पर है। ठीक है, इस तरीके से है ना, ये ग्रीनविच रेखा है। ठीक, इसके पूर्व में ये जो रेखा है यहाँ पे इंडिया है। ठीक, ये है साढ़े बयासी और यहाँ पे है जीरो डिग्री यानी कि ग्रीनविच रेखा या पूर्व में है। तब देखिए साढ़े बयासी गुणे चार हमने किया, तो देखिए ऐसे निकालेंगे, साढ़े बयासी गुणे चार करेंगे तो ये हल करने पर 330 मिनट आएंगे। ठीक है, और 330 मिनट मतलब कितने हो गए, पाँच घंटे तीस मिनट। तो इसलिए बच्चों लंदन में जब दोपहर के बारह बजते हैं तो भारत में साढ़े पाँच बजते हैं शाम के। तो बच्चों इस तरीके से आपकी आज की ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, अच्छे से समझ में आ गया हो, तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.